अगर आपके पास Al Rajhi bank का अकाउंट है और आपके अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र ब्लॉकेड हो गया तो अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र अनब्लॉक कैसे करें? अनब्लॉक करने के लिए अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का एक नया पासवर्ड बनाना होगा, तभी आप अपने अकाउंट का यूज़र अनब्लॉक कर सकते हैं। और अगर आप Al Rajhi bank के अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड भूल गए तो नया पासवर्ड कैसे बनाएं? यूज़र ब्लॉकेड को अनब्लॉक करने के लिए नया पासवर्ड बनाना होगा। और अगर आप अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड भूल गए तो भी आपको नया पासवर्ड बनाना होगा। दोनों का एक ही तरीका है नया पासवर्ड बनाने का। नया पासवर्ड बनाने के बाद अपने अकाउंट की प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, यानी आप लॉगिन कर सकते हैं Al Rajhi bank application में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ आप इस चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में नोटिफिकेशन के बेल आइकन पे इसी तरह क्लिक करके ऑल पे भी इसी तरह क्लिक कर लीजिए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले आप Al Rajhi bank application को ओपन कर लेंगे। ओपन करने के बाद फॉरगॉट पासवर्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे इसी तरह। इसके बाद नेशनल आईडी इकामा में आप अपना इकामा नंबर इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद Al Rajhi bank के आपके अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप इसी तरह इंटर कर देंगे। कोड एंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद इस एटीएम कार्ड के ऊपर क्लिक कर देंगे इसी तरह। एटीएम कार्ड के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपको अपने एटीएम कार्ड का फोर डिजिट वाला यानी चार हिंसों वाला यानी चार अंक वाला पिन एंटर करना होगा। आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना, आप यहाँ पर देख सकते हैं इंटरनिंग फाइव इनकरेक्ट पिन है, will block the account है। अगर आप पांच बार से ज़्यादा अपने एटीएम कार्ड का पिन गलत इंटर कर देंगे तो आपका अकाउंट ब्लॉक कर दिया जाएगा। तो आपको यहाँ पर एक चीज़ का ख्याल रखना है, अपने एटीएम कार्ड का पिन आपको गलत इंटर नहीं करना है, बिल्कुल सही इंटर करना है। इसके बाद आपके एटीएम कार्ड का जो भी पिन होगा वही पिन आप इंटर कर देंगे। फोर डिजिट वाला यानी चार हिस्सों वाला यानी चार अंक वाला आपको वही पिन एंटर करना होगा। जब आप अपने एटीएम कार्ड से किसी भी एटीएम मशीन से पैसा निकालते हैं, पैसा निकालते वक्त जो अपने एटीएम कार्ड का पिन आप इंटर करते हैं वही पिन आप इंटर कर देंगे। यहाँ पर है। अपने एटीएम कार्ड का पिन इंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद अल मुबाशर रिटेल लॉकेट के ऊपर क्लिक कर देंगे। अल मुबाशर रिटेल लॉकेट पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यूज़र नेम के नीचे आपके अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का जो भी यूज़र नेम होगा यहाँ पर शो होगा, आप देख सकते हैं। यूज़र नेम में ये भी यूज़र नेम चलेगा और आपका इकामा नंबर भी यूज़र नेम है, यानी दोनों चलेगा यूज़र नेम में।
इसके बाद न्यू पासवर्ड में अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का एक नया पासवर्ड बनाना होगा। आप अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का जिस नाम का भी अपना पासवर्ड बनाना चाहते हैं बना सकते हैं। अपना पासवर्ड बनाते वक्त आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है, जो इंग्लिश का पहला लेटर होगा आपको बड़े लेटर में इंटर करना होगा और साथ में इंग्लिश का छोटा लेटर भी होना चाहिए और नंबर भी होना चाहिए। इंग्लिश का लेटर और नंबर मिलाकर कम से कम आठ होना चाहिए, तभी आपका पासवर्ड बनेगा। अगर आठ से कम रहेगा तो आपका पासवर्ड नहीं बनेगा, अगर आठ से ज़्यादा हो जाएगा तो नो प्रॉब्लम। इसके बाद जो पासवर्ड आप यहाँ पर इंटर किए हैं सेम उसी पासवर्ड को रिपीट न्यू पासवर्ड में भी इंटर कर देंगे। अगर आपका पासवर्ड करेक्ट है यानी सही है तो ये सारा ग्रीन हो जाएगा, आप देख सकते हैं। इसके बाद नीचे कन्फर्म पे क्लिक कर देंगे। कन्फर्म पे क्लिक करने के बाद Al Rajhi bank के आपके अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप इसी तरह इंटर कर देंगे। कोड इंटर करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पर एक फ़ोन आएगा Al Rajhi bank की तरफ से, उस फ़ोन को आप रिसीव कर लेंगे। आप देख सकते हैं मेरे मोबाइल पर फ़ोन आ गया, इसको मैं रिसीव कर लेता हूँ।
Bank customer, you requested to reset your online banking password. To confirm, press 1. To cancel, press 2.
To confirm करने के लिए यानी कंफर्म करने के लिए ये जो भी नंबर बोलेगा वही नंबर आपको इंटर करना होगा। एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर, चार नंबर, पाँच नंबर, छः नंबर, सात नंबर, आठ नंबर, नौ नंबर है। यानी कंफर्म करने के लिए आपसे जो भी नंबर बोलेगा वही नंबर आपको इंटर करना होगा। जैसे इसने मुझे बोला कंफर्म करने के लिए एक नंबर, तो मैं यहाँ पर एक नंबर इंटर कर देता हूँ।
Your request accepted. Thank you. Goodbye.
इसके बाद नीचे गो टू डैशबोर्ड पे क्लिक कर देंगे। अब आप Al Rajhi bank application में लॉगिन कर सकते हैं। इसके बाद ऊपर लॉगिन और साइन अप के ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके बाद इंटरनेशनल आईडी और यूज़र नेम में अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का यूज़र नेम या फिर अपना इकामा नंबर, आप इन दोनों में से किसी एक को इंटर कर देंगे, यूज़र नेम या फिर अपना इकामा नंबर है। इसके बाद इंटर पासवर्ड में अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का जो नया पासवर्ड आप अभी अपना बनाएं सेम उसी पासवर्ड को इंटर पासवर्ड में इंटर कर देंगे। इसके बाद नीचे लॉगिन पे क्लिक कर देंगे। लॉगिन पे क्लिक करने के बाद Al Rajhi bank के आपके अकाउंट में जो भी आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा उस नंबर पर एक कोड आएगा, उस कोड को आप इसी तरह इंटर कर देंगे। आप देख सकते हैं लॉगिन हो गया। इसी तरह आप आसानी से अगर आपके Al Rajhi bank के अकाउंट का यूज़र ब्लॉक हो गया तो अनब्लॉक कर सकते हैं, या फिर अपने अकाउंट का इंटरनेट बैंकिंग का पासवर्ड भूल गए तो नया पासवर्ड बना सकते हैं। दोनों का एक ही तरीका है।